Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपके लिए class 11th की बुक antral का सेकेंड chapter लेकर आई हूं, hussain ki jubani अपनी कहानी। मतलब खुद मकबूल फिदा हुसैन जी ने अपनी ही आत्मकथा इस कहा इस chapter में हमारे सामने रखी है कि कैसे उनको चित्रकारी का पता चला कि वो बहुत अच्छे चित्रकार हैं, कैसे अप्रिशिएट किया गया, क्या-क्या चीजें उनके जीवन में उनकी चित्रकारी को लेकर घटित हुई, ये सारी चीजें हम इस पाठ के अंतर्गत देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये पाठ। विधा है आत्मकथा, क्योंकि उन्होंने खुद अपने बारे में लिखा है इसलिए आत्मकथा है। इस विधा के अंतर्गत क्या रहता है? आत्मकथा स्वयं लेखक द्वारा अपने जीवन का संबंध वर्णन है। लेखक उत्तम पुरुष का प्रयोग करते हुए अपनी जीवनी लिखता है। उत्तम पुरुष क्या होता है? सर्वनाम। सर्वनाम हम सभी ने पढ़ा है, उसमें होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, जिसमें तीन भेद होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष यानी कि मैं, मध्यम पुरुष वो जिससे मैं बात कर रही हूं, और अन्य पुरुष यानी कि जिसके बारे में बात हो रही है। अब यहां पर उत्तम पुरुष का इस्तेमाल इसलिए किया गया है, कवि लेखक ने किया है, क्योंकि वो खुद अपने बारे में बोल रहे हैं, यानी मैं, जहां पर मैं शब्द इस्तेमाल होता है वो उत्तम पुरुष में आता है। तो यहां पर दिया है अपनी जीवनी लिखता है तो वही आत्मकथा बन जाती है। आत्मकथा जीवनी का ही रूप है। पाठ का शीर्षक अपने आप में विधा का घोतक है, यानी कि पाठ का शीर्षक जो है मकबूल की कहानी अपनी जबानी, तो यहां पर जो हमारा पाठ का शीर्षक है वो इस चीज को बताता है कि मकबूल फिदा हुसैन ने खुद अपनी कथा बताई है यहाँ पर। तो जैसे हमने बताया ये आत्मकथा विधा में लिखा गया है। जैसे कि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि हमारा hindi साहित्य जो है वो दो खंडों में विभाजित है, hindi साहित्य और सॉरी hindi साहित्य का क्या है, गद्य खंड और काव्य खंड। गद्य खंड के अंदर हमारी सभी आती हैं, कहानियां हैं, एकांकी हैं, नाटक हैं, उपन्यास है, आलोचना है, संस्मरण है, है आपका सभी आते हैं। उसी तरह उसमें आता है आत्मकथा भी, क्योंकि यहाँ आत्मकथा इसलिए जो लिख रहा है वो खुद अपने ही बारे में लिख रहा होता है। अब आते हैं लेखक है मकबूल फिदा हुसैन। अब इस पाठ में क्या चीजें हैं, क्या चीजें बच्चों को प्रेरणा देने के लिए। यदि विद्यार्थी जीवन में प्रतिभा विकास का सही अवसर और दिशा मिल जाए तो विद्यार्थी का जीवन धन्य हो जाता है। यानी कि आपकी स्टूडेंट लाइफ में ही आपको अगर अपनी एबिलिटीज पता चल जाए कि आप किस चीज में माहिर हैं, तो जीवन में आप उसी समय सफल होने के रास्ते पर चल देते हैं। अतः अभिभावक और शिक्षक दोनों को अपने बच्चों की शैक्षणिक योग्यताओं से इतर प्रतिभा को पहचान कर उसके विकास में सहयोग देकर उनके उज्जवल भविष्य का मार्ग प्रशस्त करना चाहिए। यानी कि अभिभावक को भी और शिक्षक को भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने बच्चे को देखें कि वो क्या चीज अच्छी कर सकते हैं और उसी मार्ग में उसको लेकर चलें।
तो अब कहानी यहाँ शुरू करते हैं, मतलब हम अपनी आत्मकथा शुरू कर रहे हैं मकबूल फिदा, फिदा हुसैन जी की। क्या है hussain ki kahani apni jubani का पहला अंश बड़ौदा के बोर्डिंग स्कूल उनके विद्यार्थी जीवन से जुड़ा हुआ है, जहां उनकी रचनात्मक प्रतिभा के अंकुर फूटे, उनकी प्रतिभा सबके सामने आई। तो पहला जब वहां से शुरू कर रहे हैं वो बड़ौदा बोर्डिंग स्कूल से शुरू कर रहे हैं, जहां पे उनकी जो प्रतिभा थी यानी चित्रकारी, वो वाकई ही बहुत ज्यादा निखर के सामने आने लगी। दूसरा अंश रानीपुर बाजार है, जहां हुसैन ने अपनी पारिवारिक व्यवसाय को स्वीकार करने की अपेक्षा की जा रही थी। और दूसरा अंश में क्या दिखाते हैं, जो उनका खुद का परिवार है वो चाहता था वो व्यवसाय, जो उनका पारिवारिक व्यवसाय है वो अपनाया जाए। ये दृश्य कहाँ का है? रानीपुर बाजार का। किंतु वहां भी हुसैन का अंदर का कलाकार उनसे चित्रकारी कराता है, वहां पे भी बैठ के ये सिर्फ चित्रकारी करते हैं। अंततः हुसैन के पिताजी ने अपने बेटे के हुनर को पहचाना और उनकी रोशन ख्याली ने हुसैन को एक महान चित्रकार बना दिया। जब उनके जब वो व्यवसाय पे भी बैठ के चित्रकारी करने लगे, दुकान पे भी बैठ के जब चित्रकारी करने लगे, तो उनके पिताजी को यकीन हो गया कि इनका बेटा बहुत ही अच्छा चित्रकार है और उन्होंने उसी पद पर उसको आगे निकालने का दम रखा और तभी जाके इतने बड़े चित्रकार हमको हमारे देश में मिले। दादाजी की मृत्यु के बाद हुसैन दादा के कमरे में बंद रहता और उनके बिस्तर में ही सोता। हुसैन के इस तरह गुमसुम रहने के कारण उनके अब्बा ने उन्हें बड़ौदा बोर्डिंग स्कूल भेज दिया। हुसैन अपने दादाजी से बहुत ही ज्यादा नजदीकी आत्मीयता का संबंध रखते थे। जब उनका देहावसान हो गया तो वो बहुत ही ज्यादा अपसेट रहने लगे। उनके बिस्तर पे सोते, उनकी अचकन को पहन लेते, उनके गमछे को ले लेते, हर तरीके से उनके एहसास को अपने पास रखना चाहते। जब उनके अब्बा ने यानी उनके पिताजी ने देखा कि ये बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस हो रहे हैं अपने दादा की मौत से, तो उन्होंने उस माहौल से निकालना उस बेटे को ज़्यादा उचित समझा और इन्होंने अपने बेटे को बड़ौदा बोर्डिंग स्कूल भेज दिया ताकि वो वहाँ पढ़ाई भी करे और इस माहौल से, मतलब जो दादाजी की मौत का जो उसे सदमा लगा है, जो दूरी का एहसास हो रहा है, उससे निकल के वो आगे और भी अपने भविष्य की तरफ ध्यान दे। बोर्डिंग में मकबूल के छह दोस्त बने। अब कौन कौन से दोस्त हैं? मोहम्मद इब्राहिम गौहर अली, अरशद, हामिद कंवर हुसैन, अब्बास जी अहमद, अब्बास अली फिता और अतार। ये इनके छह दोस्त वहां बोर्डिंग स्कूल में बने। सभी में दो साल तक दोस्ती रही। क्यों? दो साल तक वो लोग बोर्डिंग स्कूल में रहे तो सभी में वो दो साल तक दोस्ती बनी रही। फिर सभी भिन्न भिन्न दिशाओं में चले गए। दो साल की नजदीकी ताउम्र कभी दिल की दूरी में बदल नहीं पाई। मतलब दो साल तक रहे, फिर उसके बाद वो सभी वहां से अलग अलग जगहों पे गए। मगर दूर होने के बाद, मतलब फिजिकली तौर पे दूर थे, लेकिन मेंटली वो सभी एक दूसरे से बंधे हुए थे।
विद्यालय में मकबूल ने ड्राइंग मास्टर द्वारा ब्लैक बोर्ड पर बनाई गई चिड़िया को अपनी स्लेट पर हूबहू बनाकर तथा 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर गांधी जी का पोर्ट्रेट ब्लैक बोर्ड पर बनाकर अपनी जन्मजात कला का परिचय दिया। अब कैसे इनका ये चीज उभरी? अब उनके ड्राइंग के जो टीचर थे उन्होंने एक चिड़िया, एक चिड़िया का जो था वो ब्लैक बोर्ड पे बना दिया। अब कहा कि भाई सभी बच्चों से बनाने के लिए, तो फिदा हुसैन जी ने जो है ना उसका बहुत ही हूबहू चित्र अपनी स्लेट पर उतारा चौक के माध्यम से, और वो बहुत ही अच्छा था। फिर उसके बाद 2 अक्टूबर को गांधी जयंती पे उन्होंने ब्लैक बोर्ड पे ही गांधी जी का बहुत ही सुंदर चित्र खींचा, जिसको देखकर सभी लोग बहुत प्रसन्न हुए कि अरे वाह, और चकित भी हुए कि इतनी अच्छी चित्रकारी। खुद उन्होंने उनके अंदर जो हुनर था वो भी अब उभर के धीरे धीरे प्रशंसा, जब सब प्रशंसा करते हैं तो हम और अच्छा करने की कोशिश करते हैं, तो वही हुसैन जी के साथ हुआ। जब उन्होंने उनकी सब पढ़ाई करने लगे तो वो और अच्छे तरीके से चीजों को निखार के करके बनाने लगे। रानीपुर बाजार में चाचा मुराद अली की दुकान पर बैठकर उनका सारा ध्यान ड्राइंग और पेंटिंग पर रहता। अब 2 साल बाद जब बोर्डिंग स्कूल से आ गए तो सब ये चाहते थे कि वो अपना पुश्तैनी कार्य संभालें। वो चाचा की दुकान पे भाई उनको भेजे जाने लगा। अब दुकान पे भी बैठ गए मगर वो काम पे ध्यान नहीं, उनका ध्यान ड्राइंग पे ही था। अब वहां से गुजरने वाला हर व्यक्ति हर एक चीज की वो ड्राइंग बनाने लगते थे। वह दुकान पर बैठे बैठे आने जाने वालों के चित्र बना, बनाता रहता, जिसमें घूंघट ताने मेहतरानी, गेहूं की बोरी उठाए मजदूर की, पेंच वाली पगड़ी का स्केच, बुर्का पहने औरत, बकरी के बच्चे का स्केच आदि प्रमुख थे। अब दुकान पे बैठ के जो भी आ रहा है, दुकान पे बुर्का पहने एक औरत आ रही है उसका बना रहे हैं, बोरी सर पे रखे हुए एक मजदूर जा रहा है जिसे पेंचदार पगड़ी बनाते ना, पगड़ी ऐसे पेंचदार घोर घोर के घुमो घुमो वो पहनी हुई थी, उसकी बनाई, बकरी का चित्र बनाया, एक मेहतरानी जिसने घूंघट किया हुआ था, मेहतरानी मीन स्वीपर जो रहती है, उसका सभी का चित्र उन्होंने बहुत अच्छे से बनाया। एक बार सिंहगढ़ फिल्म का पोस्टर देखकर मकबूल को ऑयल पेंटिंग बनाने का विचार आया। तो एक पिक्चर रिलीज हुई थी सिंहगढ़, उस उस समय पोस्टर्स जो रिलीज होते थे वो ऑयल फिल्म पे होते थे। तो वो जब उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा अभी तक तो मैं खाली पेंसिल से स्केच बनाता हूँ, क्यों ना मैं ऑयल कलर्स यूज करके कोई बनाऊं। अब मगर उनके पास पैसे नहीं थे, तब उन्होंने उसका क्या तरीका अपनाया, उसने अपनी किताबें बेचकर ऑयल कलर खरीदा। तो उनके पास जो किताबें थी उनको बेच दिया और ऑयल कलर्स खरीद लिए। अपनी पहली पेंटिंग बनाई। पेंटिंग देख के पिता ने पुत्र को गले लगा लिया। जब उन्होंने अपनी ऑयल की फर्स्ट पेंटिंग बनाई तो उनके पिता देखकर बहुत ज्यादा खुश हुए, गले लगा लिया कि इतनी अच्छी पेंटिंग उनका बेटा बनाता है। उन्हें इस चीज का विश्वास नहीं हुआ, उनकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहा।
एक बार इंदौर के सराफा बाजार में लैंडस्केप बनाते समय बेंद्रे साहब से मुलाकात हुई। तो अब क्या होता है ना, आर्टिस्ट हैं, बैठ गए कहीं कुछ बना रहे हैं, तो वहीं पे बैठे सराफा बाजार में वो बना रहे थे, तो वहीं पे उनकी बेंद्रे साहब से मुलाकात हुई। फिर दोनों लैंडस्केप पेंट करने लगे। मकबूल ने एक दिन बेंद्रे को अपने पिता से मिलवाया। बेंद्रे ने कहा, ने मकबूल के काम पर उनसे बात करी। पिता से मिलवाया तो उन्होंने बताया कि मेरे पिता हैं, तो उन्होंने भी बताया कि भाई आपका बेटा कैसे काम करता है, क्या है। मकबूल के पिता ने बम्बई ये वेनियर न्यूटन ऑयल ट्यूब और कैनवस मंगवाए। अब उन्होंने वहां बॉम्बे से, उस समय भाई हर जगह नहीं मिलते थे, बॉम्बे से ये सब चीजें मंगवाई, क्योंकि उन्होंने किसी दूसरे से अपने बेटे की इतनी तारीफ सुनी थी कि वो इतना अच्छा बना लेता है, तो मंगवा कर दिए। उन्होंने बेटे के लिए सारी पुरानी मान्यताओं को नजरअंदाज कर अपने बेटे को जिंदगी में रंग भरने की इजाजत दे दी। तो जहां उनसे इस चीज की उम्मीद की जा रही थी कि वो पुश्तैनी काम संभाले, पिताजी ने अपने बेटे का पक्ष लिया और उस मान्यता से अलग कर दिया उसको कि जो मेरा बेटा चाह रहा है, जिसकी उसमें खुशी है, यानी कि चित्रकारी, वो वो कार्य करेगा, ना कि पुश्तैनी कार्य संभालेगा। सभी से लड़े, समझाया और आखिरकार में वो सभी को बेटे के फेवर में लेकर आ गए और उन्होंने चित्रकारी की इजाजत दे दी। ये हुसैन के जीवन की ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएं थी जिनकी हुसैन को एक प्रसिद्ध चित्रकार बनाने में विशेष भूमिका है। एक बात होती है कि हम अपने अंदर के हुनर को कैसे पहचान रहे हैं, तो यहाँ पर बोर्डिंग स्कूल में वो अपने हुनर को पहचान पाए। घर आकर उन्होंने, अब जब पिताजी ने उनके हुनर को समझा और निखारा, और इन्हीं घटनाओं के कारण हमें इतने अच्छे चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन के रूप में मिले। तो ये जो सारी घटनाएं थी, खुद हुसैन जी ने अपनी ही ज़बानी हमें इस पाठ के माध्यम से बताई थी। तो ये पाठ हमें बहुत ही अच्छी शख्सियत से परिचय करा कर गया। ये पाठ यहीं खत्म करते हैं। इसके प्रश्न उत्तर हम अपने नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.